हेलो दोस्तो नमश्कार एसम किसी चैनल में मैं आप सब लों का दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज की दिन की बात करें तो दो वीडियो अपलोड हो चुके एक IPO से रिलेटर एक ES Bank और Trident से रिलेटर दोनों वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मे मिल जाएगी सब अब लोग आ चुके बिलकुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के उपर एंड जो सवाल यहाप बार बार पूछा जा रहा है यस उसी से रिलेटर एक आर्टिकल भी हम लोगों को यहाप देखने को मिल रहा है एंड इसी से रिलेटर यह वीडियो देखने को मिलने जाला है तो अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों आप लोग यहाप देख सकते हैं अलग-अलग रिपोर्ट्स अभी सामने आ रहे हैं क्योंकि आप लोगों को पता है अभी कॉर्टर फोर के नंबर्स का सिलसिला चालू हो चुका है आज की दिन भी बहुत बड़ी कंपनी का जे-म वेवरिस का भी नंबर्स सामने आ चुका है तो मतलब कह सकते हैं कि कॉर्टर फोर का सिलसिला शुरू हो चुका है तो या पर रिपोर्ट्स के जरी अगर मैं बात सामने करूँ तो बैंक से रिलेटेड एक ही इंपोर्टेंट न्यूस है इस वक्त बैंकिंग स्टॉक क नंबर्स की बात नहीं हो रही है बनकिंग स्टॉक के एक ही चीज़ की बात हनए और एंपी ए कि कॉट का या इससे पहले ऐडर था कि एंपी आप लोग नहीं रेकॉड करोगे करके दिखाऊ इो इन जब तक हम लोग ईडर महीं देते हैं अभी वह सारा माजरह, खतां हो ये जोस्तो अगर हम लोग यहापे बात करें रिपोर्ट्स के जरीए न्यूस सामने आ रही है अगर हम लोग बात करें इकरा की ये जोस्तो अगर हम लोग इकरा के रिपोर्ट्स की बात करें तो उन्हें ने भी सेम चीज ऐसे ही आपे बताई हुई है कि जो अभी 31st मार्च मत इसलिए हर एक का अपना अपना calculation होता है तो अगर हम लोग further NPS की भी बात करें Gross NPS की Net NPS में तो adjustment हो जाते है Gross NPS की बात करें तो वो हम लोगों को 10% से भी जादा देखने को मिल सकता है ये 2022 की बात हो रही है 31st March की सो हम लोग जरूँ यहाँ पर कह सकते कि आने वाला जो यहाँ पर पिरिट रहने वाला है मतलब जो अल्रड़ी शुरू हो चुका है 2021-2022 वो यहाँ पर हम लोग कह सकते Banking Stocks के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है Asset Quality को लेके उसी केस साथ साथ अगर हम लोग बात करें उनको performance क्योंकि Asset Quality मतलब loan जो देने वही वापस आने के chances कम है and reason बहुत simple है COVID के चलते अभी देखे वापस lockdown mini lockdown अलग-अलग states में देखने को मिल रहा है बहुत सारे business वापस impact यहाँ पर होने वाला है लोगों को यहाँ पर पता है इसी से related जो सवाल यहाँ पर पूछे जा रहे क्या banking stock खत्रे में news पढ़ कर तो जरू हम लोग कहेंगे क्या asset quality खराब NPS की बात यहाँ पर हो रही है gross NPA बढ़ेंगे तो banking stock में issues रहेंगे इसलिए आज की दिन की भी बात करें तो 177 points की गिरावट देखने को मिल रहें बट यह गिरावट उससे भी जादा है actual में क्यों क्योंकि bank nifty बहुत अच्छी तरीकी से higher level पे कहता है और वहाँ से हम लोगों को यह गिरावट देखने को मिले तो इनके उपर जरू हम लोगों को प्रेशर देखने को मिलने वाला है quarter 4 के भी numbers के अगर हम लोग बात करें तो सभी लोग already यहाँ पर mentally prepared हो रहे या फिर अगर हम लोग कह सकते की lending वाले stock, banking sector वाले stock, finance services provide करने वाले stock यहाँ पर हम लोग को factor होते वह देखने को मिल रहे adjust होते वह देखने को मिल रहे result के पहले ही तो इसी से अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो देखे PSU bank तो हम लोग count करते भी नहीं है वहाँ पर NPA कितने भी बड़े सरकार है ही उनके पीछे, इससे लिए तो सरकार privatization से related शायद से focus कर रही होगी PSU की बात करें तो वहाँ पर State Bank of India एक है जो की सरकार के अंडर ही रहने वाल है हमारा main focus आ जाते है private bank के और तो मैं private bank के और यहाँ पर click कर ही लिता हूँ तो प्राइवेट बैंक यहाँ पर जो सवाल पूछा जा रहे है बार-बार क्या है यह banking stock खत्रे में है तो इसका जवाब आप चाहो तो बोल सकते है partially yes, partially no yes किसके लिए तो obviously दोस्तों जो banking stock fundamentally poor है जो खराब performance देते है तो ऐसे banking stock obviously खत्रे में तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो जो stock fundamentally strong है जिन stocks की मैं बार-बार जिक्र करते रहता हूँ ऐसे banking stock में आप लोगों ने डरने की ज़रुवत नहीं है and मैं आपको बताना चाहूँगा यह मैं वीडियो 2-3 मेहने पहले बना चुका हूँ same way में कि यहाँ पर अगर आप लोग चाहो दिमाग लगा कर तो पैसा भी बना सकते हो पैसा कैसे बनेगा कि banking stock की अच्छे fundamental banking stock की list बना के रखो जब यह NPS की issue होने वाले है बहुत ज़्यादा banking stocks में गिरावट आ जाएगी तो अच्छे stock को उठा लेना और बहुत सारे mutual fund भी यही करने वाले है यह ऐसा कभी नहीं होगा कि banking sector खतम market कभी खतम नहीं होने वाले और खास करके finance sector तो बिलकुल भी नहीं finance को अगर कुछ हो गया तो पुरा market ही खतम हो गया हाँ हम लोग कह सकते कि एक consolidation phase में चला जाए slow down हो जाए एक साल में कुछ भी return ना दे सके बट future में वो उपर ही जाने वाला है यह सबी लोग को पता है so short term वालों की band बच सकती है जो मुझे बिलकुल पसन नहीं long term वालों को कोई चिंता करने की ज़रुवत नहीं सिर्फ अगर आप चाहो तो SIP mode अच्छे stock में लगा कर banking stock में लगा कर अच्छा गासा long term में मुनाफ़ा भी आपे कमा सकते हो so क्या banking stock खत्रे में तो again कहना चाहूँगा अगर मैं अपने हिसाब से बात करूँ हमारे portfolio में जो banking stocks रहते है तो मुझे तो बिलकुल भी कोई इससे फरक पढ़ने वाला ने क्योंकि मैंने इससे पहली भी बोल चुका हूँ जो NPA का problem है वो किसी एक bank का नहीं है कि इसका होगा इसका होगा इसका यह तो पूरे sector का है आप private हो या फिर public हो सभी लोगों के लिए एक equally यह सारी चीज़े impact होने वाली है so ऐसे situation में कौन से bank खत्रे में रहेंगे जो corporates को loan जादा देती या फिर जो छोटे businesses को loan जादा देने के ओपर focus रखते है and वो fundamentally खराब भी है so ऐसे banks को double जटका लग सकता है हाँ अगर आप लोग बहुत बड़ी bank है and छोटे इसको देते हैं तो वो जहल लेगी आराम से so इतना ही कहना चाहूँगा जो लोग यहापे पूछ रहते हैं doubt बिल्कुल सही है आपका कि NPS का issue रहने वाला है इसमें कोई संदेह नहीं है अभी बहुत ज़्यादा यहापे NPS एकी टाइम पर दिखने वाले है क्योंकि last quarter 3 में तो सभी लोग ने enjoy किया क्योंकि कोई भी NPS अगर आप देखोगे तो पिछले टाइम से कम ही नज़र आए है क्योंकि वो record नहीं किये गयते तो इतना ही कहना चाहूँगा यह NPS का जो problem है वो सारे banking stocks के लिए equal है सो मैं इतना कहना चाहूँगा अच्छे stocks में आप लोग बने रहे अभी आप बोलोगे अच्छे stock कौन से तो मैं already बता चुका हूँ मैं अपने इसाब से बता रहो हर एक का अपना अपना नजरिया अलग हो सकता है सो HDFC bank अगर आपके पास है मुझे ऐसा लगता है कि आपको डरने की जरूरत नहीं डरने की जरूरत मतलब यह मत समझ लेना कि यह 1400 का stock मीचे गिरेगा ही नहीं वो कितना भी गिरे जितना हो सके खरीद लेना ऐसा मुझे यहां पर लगता है बट खरीद लेना मतलब लॉंग टर्म के लिए आपको होल्ड करना आना चाहिए आप देख सकते यह देखे लॉंग टर्म की जरूर्णी में देख लेना HDFC bank अच्छा ही performance करता है बहुत बड़ी bank है कोई छोटी-मोटी bank नहीं टॉप 5 में आने वाली company है अगर हम लोग बात करें कोटक महिंद्रा bank आराम से आगे बढ़ सकते हो तो जरूर आप लोगों को returns मिल जाएंगे ऐसे banks में NPS के issues भी हो गए तो भी फरकने पड़ेगा क्योंकि यह दिगज है यह दिगज bank में ही पैसा यहाँ पे आएगा जबी भी कोई sector struggling mode में चला जाता है तो दिगज में पैसा आ जाता है और वो भी हम लोगों ने देखना होता है कि दिगज में पैसा आएगा बट क्या वो आगे perform कर पाएगा की नहीं सो हम लोग ज़रू कहे सकते कि banking stock में यह तो performance देने वाले then ICC bank अगर रहेगा तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई चिंता करने की ज़रत है नीचे आएगा तो आप चाहो तो आपे buy and disc भी कर सकते हो then अगर हम लोग बात करे तो access bank आप चाहो तो खरीच सकते हो मेरे पास तो नहीं है मैं ICC को थोड़ा सा preference देता हो risk लेना है तो then AU small finance bank अभी अभी bank nifty में enter किया है ज़रूर हम लोग कह सकते है नाम से अंदा जाते small finance provide करने वाली यह bank है तो यहाँ पर कोई दिक्कत है हम लोग को देखने को नहीं मिलेगी अच्छा कासा bank है नीचे अगर आ भी जाता है तो आप थोड़ा सा risk लेके चल सकते हो then federal bank personal मुझे ऐसा लगता है थोड़े से risk की इसमें अब चाहो तो IDFC first के साथ अब अपने study के सबसे जा सकते हो मैं थोड़ा सा federal bank के और focus रखता हूँ then अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर लिखा नहीं है bank पर बहुत सारो लोग बोलेंगे yes bank किदर है तो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि yes bank के आपकी last priority होनी चाह और उसमें भी थोड़ा सा पैसा जाना चाहिए right 100 रुपय मेंसे बात करें तो पाच रुपया चलो इतना ही उससे जादा है बाकी main core bank आप लोगों ने खरीद के रखने है तो यह अगर आपके पास ऐसे fundamental strong banks रहेंगे तो आप लोगोंने कोई चिंता करने के ज़रुत नहीं क्या banking stock खत्रे में तो खत्रा भी तरह ऐसा कुछ नहीं होता है दोस्तों वापस कहना चाहूंगा वो थोड़ा time खराब रहता है यह हर किसी sector में होता है auto sector नहीं देखा आपने 2018 से क्या हुआ रहता आज भी रिकवर नहीं करें वो future में कर लेंगे यह cycle रहता है कभी यह अच्छा कभी वह अच्छा यह चलता रहता है तो मैं इतना कह सकता हूं कि कोई panic होने की ज़रुवत नहीं है अच्छे quality stock अगर आपके पास रहेंगे आप लोग अच्छे कासे return यहाँ पर कमा सकते हैं अगर आप लोग छोटे stocks के लालच में इंटर कर लेते हैं इधर उदर के banking stocks में तो फिर कोई मतलब भी नहीं है एक्स्टर्नल इशूज है जो कि सभी लोगों के लिए common रहता है तो उसका revival भी रहेगा तो सारे stock हम लोगों को वापस recover होते भी देखने को मिलने वाले हैं अगर आप लोग आगे उनको खरीद भी सकते हो आया बाशा करता है आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेर कर देना तो वी बिल भी मिटिंग आर नेक शुड़े तब तक के लिए बाई-बाई